साल 2007 की वो तारीख 21 अप्रैल थी। 20 साल लंबे इंतजार के बाद पहली बार उसका नाम पुलिस रजिस्टर में दर्ज किया जा रहा था। मुंबई के नागपाड़ा में जिस घर पर अवैध कब्जा करके वो रह रही थी, उससे मुंबई पुलिस का हेडक्वार्टर मुश्किल से एक किलोमीटर दूर था। फिर भी वो फरार हो गई। कहते हैं कि साउथ मुंबई से बांद्रा और कुर्ला तक उसकी इजाज़त के बगैर कोई बिल्डिंग नहीं बन सकती थी, पर पुलिस को उसका ठिकाना नहीं पता था। महीने भर बाद वो अरेस्ट होकर कोर्ट गई और बेल के साथ बाहर आई। वो उसकी पहली और आखिरी पेशी थी, क्योंकि वो देश के पहले और दुनिया के तीसरे मोस्ट वांटेड दाऊद इब्राहिम की बहन थी, क्योंकि वो मुंबई की गॉड मदर थी, क्योंकि वो हसीना पारकर थी। वही हसीना पारकर जिसकी तस्वीर आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं, दाईं तरफ और बाईं तरफ है श्रद्धा कपूर का वो लुक जो हसीना में दिखेगा। शूटआउट एट लोखंडवाला बना चुके डायरेक्टर अपूर्व लाखिया की अगली फिल्म हसीना पारकर है। ये हसीना की बायोपिक है जिसमें श्रद्धा कपूर लीड रोल में हैं। उनके रियल लाइफ ब्रदर सिद्धांत इस फिल्म में उनके रियल लाइफ ब्रदर दाऊद का कैरेक्टर निभा रहे हैं। फिल्म चर्चा में है, श्रद्धा चर्चा में है, फिल्म का ट्रेलर आ चुका है, तो हमने सोचा कि हम आपको हसीना पारकर की असल कहानी बताएंगे। हमें नहीं पता है कि फिल्म में अपूर्व लाखिया हसीना की ज़िंदगी के किन हिस्सों के साथ फिल्म बना रहे हैं, वो किन किन चीज़ों को हाईलाइट करेंगे, लेकिन हम आपको हसीना की पूरी कहानी बताएंगे जो असल है। अप्रैल 2007 में एफआईआर दर्ज होने के बाद हसीना को फरार हुए हफ्ता भर हो चुका था। ये उनके बारे में एक किस्सा है जो उनकी गिरफ्तारी के बाद लोगों ने मीडिया में बताया था। गॉर्डन हॉल अपार्टमेंट में उनके घर और आसपास भीड़ लगी हुई थी और वहां तैर रही भुनभुनाहट में चिंता घुली है, लेकिन सबको यकीन है कि आपा लौट आएंगी। ये वही नाम है जो वहां के लोगों ने, उनके आसपास रहने वाले लोगों ने उन्हें दिया था। लोग कहते थे आपा के पास भाई हैं, उन्हें कुछ नहीं होगा। वहां खड़े जिस शख्स को भी आप निगाह भर के देख लेते, वही अपने हिस्से की कहानी सुनाने लगता। इलाके में ही मोबाइल की दुकान चलाने वाला एक लड़का बताता है कि साल भर पहले मेरी बहन एक आदमी के साथ भाग गई थी, आपा ने उस आदमी को धमकाया और मेरी बहन वापस आ गई। ये हसीना पारकर के काम करने का तरीका था। उन्नीस सौ उनसठ में पैदा हुई हसीना दाऊद से छोटी और दस भाई बहनों में सातवें नंबर पर थी। दाऊद ने अपने भाई शब्बीर इब्राहिम कास्कर के साथ डी कंपनी शुरू की थी। उसकी चार बहनें थीं, सईदा, फरजाना, मुमताज और हसीना, लेकिन उसके धंधे में उसकी किसी भी बहन के लिए जगह नहीं थी। हसीना के धंधे में आने की कहानी एकदम फिल्मी है। उसके पति की हत्या ने उसे मुंबई की गॉड मदर बना दिया। दाऊद के अपराधों ने उसे 1988 में ही भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया था, लेकिन वो बाहर से बैठा मुंबई चला रहा था। प्रोटेक्शन मनी वसूलना, मर्डर और दूसरे गैर कानूनी धंधे दाऊद का सब में हाथ था और उसकी देखा देखी में और भी ढेर सारे गैंग पैदा हो गए, जिनके आपसी गैंग वॉर ने मुंबई की सड़कें खूब लाल की।
नब्बे के दशक की शुरुआत में दाऊद के निशाने पर था बीआरए गैंग। बीआरए यानी बाबू रशीम, रमा नाइक और arun gawli. इस गैंग का मुखिया था रमा नाइक। arun gawli उस समय गैंग का नंबर तीन हुआ करता था। रशीम और नाइक के मारे जाने के बाद गैंग की कमान गवली के हाथ में आ गई। 1990 के आसपास दाऊद गवली के शूटर्स को चुन चुन कर मरवा रहा था। दाऊद मजबूत था, उसका सिंडिकेट बेहद ऑर्गेनाइज था। ऐसे में गवली गैंग को कोई सिरा मिल ही नहीं रहा था जिसे पकड़कर वो दाऊद तक पहुँच सके। इसी सिलसिले में ऐसे ही जब दाऊद ने arun gawli के भाई पापा गवली को मरवा दिया तो अरुण और उसका गैंग फट पड़ा। मुंबई की क्रिमिनल इंडस्ट्री में एक अघोषित सा नियम है, घर वाले दुश्मनी के बीच नहीं आते। आपकी जिससे दुश्मनी है आप उससे निपटिए। पैसे का मामला हो या वर्चस्व का, आप सामने वाले के घर वालों पर कभी हाथ नहीं डालेंगे। पुलिस भी इस नियम का पालन करती है, लेकिन बौखलाए गवली ने यह नियम तोड़ दिया। जब वो दाऊद और उसके गुर्गों का कुछ नहीं बिगाड़ पाया तो उसने हसीना के पति इस्माइल इब्राहिम पारकर की हत्या करवा दी, जिसका उसके धंधे से कोई लेना देना नहीं था। इस्माइल से हसीना की शादी तब हुई थी जब वो महज सत्रह साल की थी। इस्माइल जूनियर फिल्म आर्टिस्ट था, लेकिन बताते हैं कि बाद में उसने होटल का धंधा किया। नागपाड़ा इलाके में जहाँ हसीना रहती थी, उसी इलाके में इस्माइल का एक होटल था। 26 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को इस्माइल की हत्या कर दी गई। हत्या वाले दिन वो दोपहर में अपने होटल के काउंटर पर बैठा था, तभी कुछ हथियारबंद लोग आए और उसे भून कर चले गए। दाऊद के जीजा का कत्ल हो चुका था और अब उसके पलटवार की बारी थी। इस्माइल की हत्या के दौरान दाऊद गैंग में उथल-पुथल चल रही थी। दाऊद के इर्द गिर्द बैठने वाले लोग उसे राजन के बारे में सोचने के लिए कह रहे थे, क्योंकि उनके मुताबिक राजन डी कंपनी सिंडिकेट के अंदर एक और सिंडिकेट चला रहा था, क्योंकि राजन सिंडिकेट के अंदर एक और सिंडिकेट चला रहा था और एक दिन गैंग पर कब्जा कर सकता था। दाऊद इन बातों पर ध्यान नहीं दे रहा था तो राजन के खिलाफ बोलने वाले सुनील सावंत उर्फ सौत्या और chota shakeel ने दाऊद से कहा कि अगर राजन वाकई में डी कंपनी का और दाऊद का वफादार है तो इस्माइल की हत्या के इतने दिनों बाद भी उसने इस्माइल का बदला क्यों नहीं लिया। जब दाऊद ने राजन से यही सवाल पूछा तो राजन ने कहा कि इस्माइल के हत्यारे jj हॉस्पिटल की टाइट सिक्योरिटी में एडमिट हैं, वो जैसे ही बाहर आएँगे उन्हें खत्म कर दिया जाएगा। सौत्या और chota shakeel को इसी मौके की तलाश थी जो उन्होंने नहीं छोड़ा। उन्होंने दाऊद से कहा कि राजन को हटाओ, इस्माइल का बदला वो दोनों खुद लेंगे। दाऊद ने इजाजत दे दी। दाऊद की निगाह में खुद को उठाने के लिए ये उन दोनों के सामने अच्छा मौका था, लेकिन इकलौता मौका था, क्योंकि अगर ये दोनों यहाँ पर फेल होते तो शायद दोबारा उनके पास लौटने का मौका ना होता। इस्माइल के हत्यारों को मारने के लिए सौत्या और chota shakeel ने यूपी के गैंगस्टर ब्रजेश सिंह और उसके दो करीबी शूटर्स बच्ची पांडे और सुभाष ठाकुर को हायर किया। इन सबको ऑटोमेटिक हथियार दिए गए, ए के फोर्टी सेवन दी गई ताकि वो हॉस्पिटल में जाकर उनको उड़ा सकें।
12 सितंबर उन्नीस सौ बानवे को शूटआउट से कुछ घंटे पहले रेकी की गई और फिर हॉस्पिटल में घुसकर शैलेश हलंदकर को मार दिया गया। यह वही शख्स था जिस पर इस्माइल की हत्या का शक था, लेकिन रेकी करने वाले ये नहीं जान पाए थे कि एक और शख्स विपिन से शेरे दूसरे वार्ड में शिफ्ट किया जा चुका है, वरना वो उसे भी मारने वाले थे। आमतौर पर अंडरवर्ल्ड वाले पुलिस की दुश्मनी से बचने के लिए पुलिस पर हमला नहीं करते थे, लेकिन ये अटैक इतना बड़ा था कि इसमें दो पुलिस कांस्टेबल और एक इंस्पेक्टर की मौत हो गई थी। इस्माइल का बदला लिए जाने के बाद हसीना अपनी नई मांद नागपाड़ा के गार्डन हॉल अपार्टमेंट में शिफ्ट हो गई। यहाँ उसे जो घर पसंद आया उसने उसका ताला तुड़वाया और वहां रहना शुरू कर दिया। किसी ने कोई शिकायत नहीं की। अड्डा जमा और यहीं से हसीना ने अपना क्राइम सिंडिकेट चलाना शुरू किया। दाऊद के भारत से जाने के बाद हसीना का काम उसकी चौवन बेनामी संपत्तियों की देखरेख करना था, लेकिन खुद धंधे में आने के बाद हसीना को इन सब में मजा आने लगा और वो खुद पूरी तरह एक्टिव हो गई। बेशुमार ताकत, अपने इर्द गिर्द एहसानों से दबे लोग, हर अवैध ट्रांजैक्शन में हिस्सा, मुंबई में हर इमारत बनने से पहले उसकी इजाजत। हसीना को मुंबई पर राज करना भाने लगा था, वो इसमें डूब चुकी थी। बताते हैं कि दाऊद को यह बिल्कुल पसंद नहीं था। उसने कई बार हसीना को मना भी किया क्योंकि उसके मुताबिक हसीना को यह सब करने की ज़रूरत ही नहीं थी। बहनों को कोई दिक्कत ना हो इसके लिए दाऊद अपनी चारों बहनों को हर महीने करोड़ों रुपए भेजता था, लेकिन हसीना को ताकत की लत लग चुकी थी और इसका कोई इलाज नहीं था। मुंबई 2006 में जब स्लम रीडेवलपमेंट अथॉरिटी का काम बड़े जोर शोर से चल रहा था, तब हसीना ने बिल्डर कृष्ण मिलन शुक्ला और प्रॉपर्टी ब्रोकर चंद्रेश शाह के साथ वडाला में एक छोटा स्लम क्लस्टर डेवलप करने का प्लान बनाया। इसके लिए इन सबको एक करोड़ रुपए की जरूरत थी। इन तीनों ने एक प्रॉपर्टी ब्रोकर विनोद अलवानी से पैसे का इंतजाम करने के लिए कहा। विनोद ने एक और डेवलपर जयेश शाह की मदद से एक करोड़ रुपए का इंतजाम किया, लेकिन यह प्रोजेक्ट शुरू नहीं हो पाया। जब जयेश ने अपना पैसा वापस मांगा तो विनोद ने उसे सिर्फ सत्तर लाख रुपए वापस किए, क्योंकि बाकी के तीस लाख रुपए हसीना ने प्रोटेक्शन मनी के नाम पर लौटाने से इनकार कर दिया था। कई महीनों की हुज्जत के बाद दिसंबर 2006 में जब विनोद क्राइम ब्रांच अपनी शिकायत लेकर गए तो वहां उनकी एफआईआर ही नहीं लिखी गई। इसके बाद वो दोनों एंटी करप्शन ब्यूरो गए और आरोप लगाया कि क्राइम ब्रांच के अफसर अनिल महाबोले और राजेंद्र निकम ने शिकायत लिखने के एवज में उनसे 10 लाख रुपए मांगे थे। 21 अप्रैल 2007 को यह केस एंटी एक्सटॉर्शन सेल के हवाले कर दिया गया और हसीना पर एफआईआर दर्ज हो गई। गवाह थे, शिकायत करने वाले थे, पर चार महीने तक हसीना के खिलाफ कोई एफआईआर नहीं लिखी गई। ढेर सारी लीपापोती के बाद जब क्राइम ब्रांच के अफसरों के खिलाफ जांच शुरू हुई तो जॉइंट कमिश्नर मीरा बोनवारकर की तरफ से सफाई आई कि उनके आदमी मामले की जांच कर रहे थे ताकि पुख्ता जानकारी मिलने के बाद ही शिकायत दर्ज की जाए। हालांकि चार महीने की जांच में क्या मिला इसका कोई जवाब उनके पास नहीं था।
21 अप्रैल को एफआईआर के बाद जब हसीना फरार हो गई तो सेशंस कोर्ट ने भी पुलिस को फटकार लगाते हुए हसीना को किसी भी हाल में 16 मई तक गिरफ्तार करके लाने का आदेश दिया। हसीना का नेटवर्क इतना तगड़ा था कि उसे पुलिस एक्शन का पता बहुत पहले लग जाता था और वो फरार हो जाती थी। क्राइम ब्रांच के अफसरों से जब हसीना के ठिकाने के बारे में पूछा जाता था तो वो हड़बड़ा जाते थे। वो कहते थे कि गवाह छोड़िए, कोई इन्फॉर्मर तक उसके बारे में खबर नहीं देना चाहता है। पुलिस इंटरसेप्शन के डर से वो खुद दाऊद के संपर्क में नहीं रहती थी, लेकिन बताते हैं कि उसके पास मैसेंजर्स का ऐसा नेटवर्क था जो दोनों को टच में बनाए रखते थे। 2007 में क्रिमिनल रिकॉर्ड की वजह से हसीना को दोबारा पासपोर्ट जारी नहीं किया गया था, लेकिन बताते हैं कि वो इससे पहले कई बार भारत से बाहर दाऊद से मिली है। इंडिया टुडे में 2007 में एक रिपोर्ट छपी थी जिसमें बताया गया था कि हसीना का उसके इलाके में होने वाले हर अवैध धंधे में इन्वॉल्वमेंट होता था। मुंबई में जितने भी डाउटफुल ट्रांजैक्शन होते थे, हसीना का सब में हिस्सा था। इन पैसों के बदले वो लोगों को कानूनी पचड़ों से प्रोटेक्शन देती थी। एक वक्त था जब मुंबई में सरकारी इमारत भी हसीना की इजाज़त से बनती थी, उसमें भी हसीना का हिस्सा होता था। लोग अपने विवाद लेकर हसीना के पास आते थे और वो उन्हें सुलटाती थी। इसके बदले में वो मोटी रकम वसूलती थी। बॉलीवुड फिल्मों के ओवरसीज राइट्स हासिल करना हमेशा से अंडरवर्ल्ड की फैंटेसी रही है। हसीना इन राइट्स के लिए मोलभाव करती थी, खासकर उन फिल्मों के लिए जो रूस और खाड़ी देशों में रिलीज होती हैं। कथित तौर पर हसीना हवाला रैकेट में भी शामिल थी, जिसमें भारत से मिडिल ईस्ट पैसे भेजे जाते थे और वहां से मंगाए जाते थे। मुंबई में केबल ऑपरेटर्स का झगड़ा बहुत फेमस है। अंडरवर्ल्ड के बाद दूसरे नंबर पर इसी का नाम आता है, जिसमें अभी तक न जाने कितने मर्डर हो चुके हैं। अपने इलाके बांटने के लिए केबल ऑपरेटर मदद के लिए गॉड मदर के पास ही जाते थे। हसीना कथित तौर पर उन्हें प्रोटेक्शन देती थी और उसके कहने पर ही कोई एक दूसरे के इलाके में दखल नहीं देता था। हसीना के परिवार में उसका पति, दो बेटे और दो बेटियां थीं। 2005 में उसने अपनी बड़ी बेटी की एक बिजनेसमैन से शादी कर दी थी। हसीना का बड़ा बेटा दानिश अप्रैल 2006 में एक सड़क हादसे में मारा गया था। वो हसीना के साथ धंधे में हाथ बटाता था। हसीना का काम ऑर्डर देना और सलीम का काम उसे एग्जीक्यूट करना होता था। इनके अलावा एक और आदमी भी था, सलीम पटेल। ये हसीना का दायां हाथ था, लेकिन जब तक हसीना का पति इस्माइल जिंदा था तब तक ये आदमी इस्माइल के लिए ड्राइविंग करता था। हसीना के छोटे बेटे का नाम अली शाह है। 6 जुलाई 2014 को रमजान के महीने में हसीना पारकर की हार्ट अटैक से मौत हो गई थी। हसीना ने उस दिन रोज़ा रखा हुआ था। सीने में दर्द की शिकायत पर जब उसे हबीब हॉस्पिटल ले जाया गया तो वहां उसकी मौत हो गई। इससे पहले वो कई महीनों तक माइग्रेन से जूझती रही। माइग्रेन इतना ज़्यादा था कि वो अधिकतर समय बिस्तर पर ही रहती थी। लोगों से मिलना जुलना बेहद कम हो गया था और वो खुद सामने मौजूद होने के बजाय दाऊद फैमिली के नाम पर धंधा चलाती रही। एक अनुमान के मुताबिक 2014 में हसीना के पास 5000 करोड़ रुपए से ज़्यादा की संपत्ति थी।
अब हसीना पर फिल्म आ रही है, टीजर आ चुका है, ट्रेलर आ चुका है। डायरेक्टर अपूर्व लाखिया कह रहे हैं कि वो इस फिल्म में 17 साल से लेकर 40 साल तक की हसीना पारकर को दिखाएंगे। फिल्म का इंतजार करिए, जब आए तब देखिए। तब तक The Lallantop के साथ बने रहिए। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारा पेज लाइक कीजिए, अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ वो जो नीचे जो छोटा सा घंटा दिख रहा है ना, उसको ज़रूर बजा दीजिएगा। शुक्रिया।